हेलो। हम्म, काफी लंबे गैप के बाद होली के हम लोग अभी फिर से मिल रहे हैं। एडिटोरियल प्रोबेबली आपको कल मिल गया था शायद। आप में से कुछ लोगों का सजेशन था कि एडिटोरियल और क्वेश्चन अगर पहले मिल जाए, अगर हम लोग इसको बना लें तो फिर आपका पढ़ना ज्यादा फ्रूटफुल होगा। मुझे लगा कि एक बार कुछ एक्सपेरिमेंट करके देखते हैं, आप लोग बताना कि कैसा काम हो रहा है। कल ही टेलीग्राम के चैनल पे पोस्ट कर दिया गया था, प्रोबेबली आपने देख लिया होगा, नोटिफिकेशन आपको मिला होगा। हम लोग अभी आज एडिटोरियल को पढ़ते हैं। देखिए, रीडिंग को कभी भी क्या होता है कि रीडिंग एक आपके लैंग्वेज का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, लेकिन in a way as a learning process एक डल ब्लैंड जिसको बोलते हैं टेस्टलेस, तब तक ये आपको टेस्टलेस लगेगा जब तक आप उसके प्रोसेस को पूरा एडॉप्ट नहीं कर लो। जिस दिन आपको एडॉप्शन हो जाएगा, आपने प्रॉपर एडॉप्ट कर लिया, आपकी चीजें मीनिंग वाइज ठीक आने लगी। मैंने कहा था कि वर्ड्स को शुरुआत के स्टेज में अभी मत पकड़ना, अभी हम लोग उसको एक कदम और करते हैं। और मैं अभी जैसे आप लोगों का एक सजेशन ये भी था जो मैंने आप लोगों ने कुछ बताया नहीं, आ, कि डेली करंट का एडिटोरियल, जैसे आज का, आज मैं आज का एडिटोरियल करूं, आपसे आपको एक, एक छोटा सा पार्ट रीड कर दूं, उसके बाद बाकी के चीजों को आप रीड करो। वो मैं अब अगले मंथ के मतलब अप्रैल के फर्स्ट, फर्स्ट वीक से हम लोग शुरू कर रहे हैं। ये पार्ट वीक में एक दिन रहेगा जब आपको मेरे दिए हुए क्वेश्चंस बनाने होंगे। चलो आप पार्टिसिपेट करो। अभी हम लोग फिलहाल अपने कंसंट्रेशन रीडिंग पे डालते हैं। आप जरा ध्यान दो, लिखा हुआ है रिस्की रिकोर्स। अब इस वर्ड का मीनिंग, मेटल, इस वर्ड का मीनिंग, मैं अगर बोलूं कि मेटल का मतलब क्या होता है या रिकोर्स का मतलब क्या होता है, तो फिर एक चीज हो जाएगा ना कि लैंग्वेज में जो अनगिनत वर्ड्स हैं उसमें हर बार आपको किसी ना किसी किसी की जरूरत पड़ेगी मीनिंग निकालने के लिए। लेकिन अगर आप इस सेंटेंस को पढ़ो, आरबीआई इन्फ्लेशन फाइटिंग, आरबीआई जो इन्फ्लेशन से लड़ रहा है, RBI inflation fighting mettle will be tested. अब तुम देखो तो मेटल का मीनिंग आपको आ रहा है आराम से कि आरबीआई का जो इन्फ्लेशन से लड़ने का ये चीज है वो टेस्ट होगा in the in the coming months, in the months ahead, जो आने वाले आगे के महीने हैं उनमें उसका ये चीज टेस्ट होगा। तो अगर आप सोचो तो स्किल, क्वालिटी, एक्यूमेन, यही चीज ना, उसकी क्षमता टेस्ट होगी। तो अगर आप ये करते हो ना कि आप इसका मीनिंग गेस करो, उसके बाद आप डिक्शनरी को अगर हेल्प लेके देखो, अगर लेने का मन करे, हालाँकि शुरुआत के स्टेज में अगर डिक्शनरी देखोगे तो फिर आप बहुत ज्यादा पढ़ नहीं पाओगे। और रीडिंग एक ऐसी चीज है <clears throat> sorry, जो पढ़ने पे जितना ज्यादा आप पढ़ते हो उतना ही ज्यादा वो स्मूथ होता चला जाएगा। अब रिस्की दिया हुआ है तो रिस्की है क्या रास्ता, ऐसा ही कुछ होगा। तो अभी आप पढ़ें। अब the latest decision by the RBI monetary policy committee MPC, उनका जो लेटेस्ट डिसीजन था इनका, to leave its policy rate unchanged, कि वो पॉलिसी रेट में कोई बदलाव नहीं करेगा, छोड़ देगा उसको अनचेंज्ड वैसे ही, is a calculated risk taken by this rate setting panel. ये एक ऐसा रिस्क है जो कैलकुलेटेड तरीके से लिया गया है, especially when viewed in the light of the upward revision of its inflation forecast. देखो अभी जैसे स्पेशली when viewed, अब आप जरा इस वर्ड को देखो कि ये वर्ड आपने देखा, अगर मैं ग्रामर की बात करूँ, मैं एक एक कारण से आपको ग्रामर का एक, एक एस्पेक्ट डील कर रहा हूँ। ये यहाँ पे भी थ्री के फॉर्म में यूज हुआ है, ये भी टू यहाँ पे नहीं यूज हुआ है, ये एक नॉन फाइनाइट वर्ब है, ये यहाँ पार्टिसिपल के रूप में यूज हुआ है। अब जरा सोचो कि अगर ये पार्टिसिपल के रूप में यूज हुआ है तो पार्टिसिपल, पार्टिसिपल टाइप की कोई चीज तो आपके इंग्लिश में होती ही नहीं है, सॉरी हिंदी में। तो आप इसको टिकअप करोगे कि when viewed इसकी हिंदी क्या निकाली जाए, तो फिर वो निकलेगा नहीं। यहाँ लाइट का मतलब प्रकाश नहीं है। तो यही मैं बार-बार आपको बोलता हूँ कि जब आप रीडिंग कर रहे हो तो याद रखना कि आपका मीनिंग सेंटेंस का एक थीम होगा, आपका पढ़ना सेंटेंस के थीम को समझाए रादर देन कि वर्ड्स को पर्टिकुलर करके वो टेकअप करे। ये ध्यान रखिएगा, क्योंकि आप इसको करो कर नहीं सकते हो। तो अगर वो उसने जो पॉलिसी रेट अनचेंज छोड़ा वो एक कैलकुलेटेड रिस्क है, upward revision of its inflation forecast, और उसने अपवर्ड रिवीजन, रिवीजन उसने किया, बदलाव किया, अपवर्ड बढ़ा दिया इन्फ्लेशन फॉरकास्ट, मतलब ये लिखा हुआ है When we view, जब हम देखते हैं इसको in the context of the revision that was increased, the revision that increased the inflation forecast. अब ये ऐसे करके तुम्हें या तो उसको कन्वर्सन करना सीखना होगा, जो कि सीरियसली बहुत लंबी चीज है, टफ चीज है, या तो आप ये करो, लंबी चीज है, उसके लिए ग्रामर के आपके सारे सेक्शंस पे आपको इक्वली कंट्रोल होना चाहिए, जो अभी मुश्किल है। तो मैं बोलूं कि अगर मैं बोलूं कि अगर उन्होंने पॉलिसी रेट को अनचेंज छोड़ दिया, ये उनका कैलकुलेटेड रिस्क लिया हुआ था, और उन्होंने इन्फ्लेशन फॉरकास्ट को का जो फॉरकास्ट था, अनुमान था, उसको उन्होंने बढ़ा दिया कि इन्फ्लेशन बढ़ेगा भी, तो आराम से सेंटेंस का मीनिंग समझ में आ गया। तुम छोटे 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 ग्रुप मिला के उसको एक अपना सेंटेंस बनाओ और उसको आप समझो, वही सेंटेंस का मीनिंग होगा। सेंटेंसेस लिखने में ऐसे इंग्लिश के पार्ट्स होते हैं जिनको exactly as it is in Hindi not possible to be translated. और इस लेवल पे अगर कोई हिंदी करना चाहता है तो वो हिंदी और इंग्लिश दोनों का मास्टर है, लर्नर नहीं है। ये आप ध्यान रखिएगा, मास्टर है दोनों में। आगे बढ़ते हैं। Barely 2 months after projecting consumer price index based inflation to average 5.1% over the current fiscal ending in March 24, अभी वाला आज है इस महीने का, 2 महीने पहले ही, उसके जस्ट 2 महीने पहले उन्होंने कहा कि consumer price index based inflation, जो कंज्यूमर इन्फ्लेशन है वो 5.1% एवरेज रहेगा मार्च 24 तक। The MPC has raised its forecast for the annual average of 30 basis point to, तो उन्होंने, जैसे उन्होंने कहा ना कि उन्होंने अब, अब इन्फ्लेशन का फोरकास्ट बढ़ा दिया, तो उन्होंने अब कहा जस्ट 2 महीने बाद, जब उन्होंने कहा था कि 5.1% होगा, उसके 2 महीने के बाद उन्होंने कहा कि ये 5.4% हो रहेगा। Conceding that a spike in tomato prices, देखो कंसीड करना, स्पाइक ये सब चीजें तुम्हारे को अगर वर्ड्स के मीनिंग को सोचने के लिए प्रेरित कर रही हैं कि यहां पे क्या मीनिंग आ रहा है, तो समझना कि तुम अपने रीडिंग को प्रॉपर तरीके से कैरी आउट कर रहे हो। उसमें से 40% 50% वर्ड्स का मीनिंग तुमको आना चाहिए, खुद ब खुद आ जाए। वो जो डिक्शनरी में मीनिंग है वो तुमको स्पाइक का समझ में आ जाएगा, क्योंकि तुमने अभी अनुभव था कि टोमेटो के प्राइसेस में बढ़ोतरी हुआ था। Had contributed to a shock, और ये एक शॉक था, that had forced a revision in the headline inflation projection, inflation projection for the July September quarter by a substantial 100 basis point to 6.2%. Again, उन्होंने इसको हेडलाइन इन्फ्लेशन को 6.2% रिवाइज कर दिया। RBI governor Shaktikanta Das acknowledge that, उन्होंने ये बात स्वीकार किया that while the likely short term nature of these shocks, ये नए शॉक्स जो हैं, जो झटके आ रहे हैं, ये शॉर्ट टर्म नेचर के हैं, थोड़े दिनों के लिए हैं। Allowed for policy makers to look past a couple of high inflation prints, frequently recurring food prices shocks risk destabilizing inflation expectation. अब देखो, बड़ा टफ टाइप का लिखा हुआ था, मैं पढ़ रहा था ना तो मेरे को दिखाई पड़ रहा था कि इसकी, इसका अर्थ हम कैसे समझेंगे। अभी आप जरा देखिए, ऐसे करो, ये जो शॉक था इसने मजबूर किया कि हम रिवाइज करें हेडलाइन इन्फ्लेशन प्रोजेक्शन को जुलाई सितंबर के लिए, क्वार्टर के लिए 100 बेसिस पॉइंट बढ़ा दें और उसको 6.2% कर दें। आरबीआई गवर्नर शशिकांत दास ने कहा कि the likely short term nature of this shocks, कि ये शॉक्स जो हैं, झटके जो हैं, वो शॉर्ट टर्म के नेचर के हैं। Policy makers look past a couple of high inflation prints, high inflation से लुक पास्ट, उसके आगे देखें वो। Frequently recurring food price shocks risk, ये जो फूड प्राइस का शॉक है उसका खतरा जो है, डीस्टेबलाइजिंग इन्फ्लेशन एक्सपेक्टेशन, और उसने इन्फ्लेशन का जो एक्सपेक्टेशन है उसको डीस्टेबलाइज कर दिया है। हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इतना रहेगा, अचानक कुछ शॉर्ट टर्म, अम, शॉक्स मिल रहा है और वो सारा जो प्रोजेक्शन है वो चेंज हो जा रहा है। अच्छा सा सेंटेंस था, अगर आप इसको ऐसे निकालते हो तो आपके रीडिंग को स्ट्रेंथ मिलता है।
And while monetary authorities are right in laying the onus on the government, और मॉनेटरी जो अथॉरिटी है, अथॉरिटीज जो हैं, मॉनेटरी मतलब जानते हो ना, मनी से जुड़े हुए अथॉरिटी मतलब बैंक के लोग, governors and all that, laying the onus on the government for ensuring timely supply side intervention. वो टाइमली, जैसे जिस फूड का, फूड की कमी हो रही है उसको टाइमली सप्लाई करें, वो गवर्नमेंट को बोलते हैं, बोलते हैं to limit the severity and duration of such shocks, ताकि ऐसे जो झटके मिल रहे हैं उसकी सीवियर से बना है, उसकी सेवेरिटी और ड्यूरेशन दोनों कम हो, लिमिट हो जाए। A broader unmooring of price stability will undermine macroeconomic stability and growth. Macroeconomic stability and growth मतलब बड़े लेवल पे जो स्टेबिलिटी और ग्रोथ है उसको अंडरमाइन करेगा, उसको कमजोर करेगा, ग्रोथ को, स्टेबिलिटी को। ये जो अनमूरिंग, आ, मैं एक वर्ड बता दे रहा हूँ, मूर मतलब होता है किसी चीज को बाँध के रखना किसी चीज से, और वो खुला हो गया है, अनमूर मतलब वो खुल, खुल गया है। तो प्राइस स्टेबिलिटी जो खुल गया है तो वो मतलब फ्लक्चुएट कर रहा है, कभी ऊपर कभी नीचे। Underlining its commitment to aligning inflation to a target of 4%. Again उन्होंने कहा है कि उनका कमिटमेंट है कि टारगेट को 4% पे रखा जाए। And keeping inflation index anchored, the MPC reiterated by a majority its policy stance of staying focused on the withdrawal of accommodation. थोड़ा अटपटा लिखा हुआ है, लेकिन आप अगर इसको देखो, बहुत बार ऐसा होता है ना कि टिपिकल इकोनॉमिक्स के पैसेजेस, आप, आप में से बहुत सारे लोग होंगे जिनको टिपिकल इकोनॉमिक्स का अगर कोई पैसेज आता है तो वो समझने में दिक्कत होती है। और मुश्किल ये है कि बैंक आदि में अगर बैंक के एग्जामिनेशन होते हैं तो ऐसे वाले पैसेजेस ज्यादा रहते हैं। अब वो बोलते हैं कि हमको इकोनॉमिक पैसेज नहीं समझ में आता। आपको अगर आप ऐसे पैसेजेस को बार-बार बार-बार पढ़ोगे, उसको समझने की कोशिश करोगे, तो चीजें धीरे-धीरे आसान हो जाती हैं। ऐसा नहीं है कि आप अचानक एग्जामिनेशन हॉल में जाके कोई पैसेज निकालो और इकोनॉमिक हो जिसमें एनालिसिस दिया हुआ हो और आपको, आपको आराम समझ में आ जाए, क्योंकि इकोनॉमिक्स एक स्पेशल सब्जेक्ट है ना, और ये भी अप्लाइड इकोनॉमिक्स है।
सो, आप इकोनॉमिक पैसेजेज को जरूर पढ़िए, क्योंकि जो कंप्रीहेंशन मैंने सेट किया है वो बहुत आसान नेचर का है। इसका दूसरा वाला जो पैसेज था टाइगर वाला, उसमें मैंने कंप्रीहेंशन सेट किया है, वो बहुत आसान है, वो समझने में बहुत आराम से इजी आएगा। In a nod to MPC, uh, M, MPC stance, the RBI separately temporarily imposed an incremental 10% increase in the cash reserve ratio banks must maintain. अब सीआरआर होता है, उसको उन्होंने बढ़ा दिया। आपको पैसे समझना है, अगर ये बढ़ाने से क्या असर पड़ेगा तो आपके 1000 आर्टिकल नेट पे होंगे, आपको जरूर नहीं कोई किताब खरीदने की। सीआरआर बढ़ने से बैंक में या मनी, मन, मनी फ्लो पे क्या असर पड़ता है, आप उसको एक बार देख लो, आराम से मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पे चूँकि इंग्लिश का मीनिंग निकालना है तो बस ये उन्होंने ऐसा कहा, with a view to draining some of the surplus liquidity in the banking system. वो ड्रेन करना चाह रहे थे, निकालना चाह रहे थे कुछ surplus liquidity, liquidity means cash in the banking system that could spur prices, जिसके चलते प्राइसेस बढ़ते हैं। वो उसको 10% बेसिस पॉइंट पे बढ़ा के, अम, सीआरआर को, और वो पैसा कुछ खींचना चाह रहे थे मार्केट से कम हो जाए, क्योंकि पैसा रहेगा तो प्राइसेज और बढ़ेंगे, इन्फ्लेशन बढ़ेगा, मार्केट में पैसा रहेगा तो। Mister Das promised this increase would be reviewed on September 8 और अर्लियर। उन्होंने कहा कि इसको हम, ये जो 10% बढ़ा है उसको हम लोग 8 सितंबर को या उसके पहले ही हम लोग इसको रिव्यू करेंगे, to ensure adequate liquidity during the upcoming festival season, ताकि जो आने वाले फेस्टिवल सीजन है, मींस दशहरा, दीपावली, उस समय में मार्केट में पैसा रहे, लिक्विडिटी रहे, कैश रहे। Still given the MPC sanguine outlook on economic growth, अब जरा सोचना कि एमपीसी का ये जो आउटलुक है, उसका जो दृष्टिकोण है, कैसा है इकोनॉमिक ग्रोथ के प्रति। अब आप गेस करो यहाँ से निकाल के कि एमपीसी ने क्या निगेटिव बोला है या पॉजिटिव बोला है। अगर आप देखोगे तो आपको आइडिया सैंग्विन ऐसे वर्ड्स का भी बहुत आराम से पता चल जाएगा। भारी वर्ड है, optimistic about growth. It has not only retained its forecast for the GDP to expand 6.5%. उसने न सिर्फ कहा है कि जीडीपी इतना बढ़ेगा in real terms in 23-24, but also stuck by its June projections for the growth in each of the four quarters. उसने कहा कि growth in each of the four quarters, चारों क्वार्टर में ग्रोथ होगा, तो पॉजिटिव हो ही गया ना। तो सैंग्विन का मतलब पॉजिटिव, ऑप्टिमिस्टिक।
The inflation shock notwithstanding, उसने नॉटविथस्टैंडिंग ग्रामर का एक वर्ड है जिसका मतलब होता है इन स्पाइट ऑफ। वो इन स्पाइट ऑफ अगर लिखेंगे तो हम लोग यहां पे लिखेंगे in spite of the inflation shock, और अगर नॉटविथस्टैंडिंग लिखते हैं तो उसको यहां भी लिख सकते हैं और यहां भी लिख सकते हैं। To be sure MPC has flagged, देखो झंडा वाला वर्ड एज अ वर्ब क्या मीनिंग होता है। देखो अगर आप रीडिंग करते हो ना तो दो चीजें होती हैं, मैंने बार-बार कहा है, मैं हमेशा इस, इस, इस चीज को बोलता हूं कि तुम्हारी एक प्रॉपर रीडिंग या एफर्ट बेस्ड रीडिंग जहां पे आप प्रयास कर रहे हो, आपके वोकैब और इंग्लिश के मैक्सिमम ग्रामर को छोड़ के वोकैब से रिलेटेड अधिकतर चीजें और अंडरस्टैंडिंग से रिलेटेड अधिकतर चीजों की समस्या का समाधान है। तो तुम अगर ऐसे अगर करो कि हम एफर्ट लगा के अपनी रीडिंग को करें जिसमें हमें जितने भी अननोन वर्ड आते हैं, अब ये मैंने बताया ये ग्रामर का वर्ड था, कंजंक्शन प्रीपोजिशन कनेक्टर्स में पढ़ोगे तो तुमको मिल जाएगा, लेकिन अगर तुम एक एफर्ट लगा के वर्ड के मीनिंग को गेस करके पढ़ते हो तो तुम्हें, मुझे लगता है कि इसमें तुम्हें 8 10 15 वर्ड मिल जाएंगे, 8 10 15 वर्ड मिल जाएंगे। वो 15 वर्ड जो तुम कभी चिंता करते हो कि यह, ये इसका मीनिंग क्या होता है, सिनोनिम क्या होगा, एंटोनिम क्या होगा, ये तुम जो चिंता करते हो वो अभी तुम्हारा हो रहा है। तो सोचो कि जब एक प्रॉपर रीडिंग मेरे को वोकैब भी ठीक कर रही है, मेरी, मेरी इंग्लिश बेस्ड अंडरस्टैंडिंग को ठीक कर रही है, मींस इंग्लिश पूरी ठीक हो रही है, तो हम क्यों परेशान हो कि हम वोकैब के लिए अलग से काम करें। हम अपने रीडिंग पे वर्कआउट करते हैं, उसी को जितना ज्यादा कंटिन्यू कर दो, थिंग्स विल बी देयर, चीजें उतनी अच्छी बनेंगी। मैं इस, इस, अ, कंप्रीहेंशन को पढ़ा, मैं कंप्रीहेंशन ही बोलता हूं, एडिटोरियल तो है, कंप्रीहेंशन को पढ़ा, आगे की चीजें आप थोड़ी सी पढ़ लीजिएगा। लेकिन उसने कहा है कि ये चीज जो सोच रहे हैं लोग ये थोड़ी रिस्की है, अभी ये रिस्की वाली चीज इधर आएगी। कैसे रिस्की है ये? I hope कि आप इसके यहां तक के पार्ट को, नॉट विस्टैंडिंग मैंने किया था, यहां तक के पार्ट को आप खुद कर लो।
नाउ नेक्स्ट एडिटोरियल था, आ, सॉरी आर्टिकल था, देखो, demolition as a state sanction collective punishment. Demolition आप जानते हो हमारे यूपी से शुरू हुआ था, जो लोग रॉन्ग डूअर्स हैं उनके घर को तोड़ना इत्यादि आदि, वो अदर स्टेट में भी फैलता गया। उसी पे ये आर्टिकल है कि ये स्टेट सैंक्शन मतलब गवर्नमेंट के द्वारा सैंक्शन किया हुआ कलेक्टिव पनिशमेंट है। ये उसका टॉपिक था डेमोलिशन का। अब अगर इसके हम लोग वो जो आपको मैंने कहा था ना कि जब आप ध्यान दीजिएगा, abandoning the rule of law for bulldozer justice is just the first step towards an authorita-, authoritarian society where ensuring a person safety, life and liberty will be at the whims and fancies of state officials. Abandoning the rule of law, rule of law को अगर हम त्याग दें, किसके फॉर का मतलब यहां पे फॉर का एक इडियोमेटिक यूज होता है, फॉर का मतलब इन फेवर ऑफ। ऐसी चीजें डिक्शनरी में मिलनी मुश्किल होती हैं। खोज, क्योंकि फॉर को तुम खोजोगे दो पेज में होगा, क्या इडियोमेटिक बहुत सारे यूज आएगा। In favour of bulldozer justice, हम रूल ऑफ लॉ को छोड़ दे रहे हैं बुलडोजर जस्टिस के फेवर में कि हम जस्टिस करेंगे बुलडोजर से। इज द फर्स्ट स्टेप, ये पहला स्टेप है towards an authoritarian society. Authoritarian society निरंकुश तानाशाह society, where ensuring a person safety, life and liberty, जहां पे पर्सन के सेफ्टी, लाइफ और लिबर्टी को इंश्योर करना will be at the whims and fancies of the state official, वो स्टेट ऑफिशियल्स के मर्जी पे डिपेंड करेगा, उनके अपने मनमौज पे डिपेंड करेगा। मतलब ये बुलडोजर जस्टिस की जो बात हो रही है उसको एनालाइज कर रहा है कैसे, और वो उसके बारे में निगेटिव ही बोल रहा है वो तो आप देखिएगा।
मुझे लगता है कि इसको इकोनॉमिक पैसेज की तरह ये उतना ज्यादा मुश्किल नहीं करेगा। जिन्होंने लिखा है वो दिल्ली बेस्ड लॉयर हैं, वकील हैं। The aftermath of recent violation in Nuh, Haryana, Haryana के, हरियाणा के नूह में हुआ था ना violation, sorry violence, saw what is now a familiar pattern. Nuh में जो हुआ वो एक फेमिलियर पैटर्न अब हो गया है जो दिखाई पड़ा है। क्या हुआ है? इमीडिएटली आफ्टर द वायलेंस, हिंसा के तुरंत बाद, the local administration backed by the state, local administration ने स्टेट के सहायता से demolished a number of homes in localities and neighborhoods, उन्होंने बहुत सारे घरों को तोड़फोड़ दिया। These were the homes and neighborhoods a few political officials claimed, कुछ पॉलिटिकल ऑफिशियल्स ने क्लेम किया कि ये जो घर और नेबरहुड अड़ोस पड़ोस का है, to which the accused rioters belonged, वो इन दंगाइयों के थे, गवर्नमेंट के पॉलिटिकल एक्टिविटी ऑफिसर्स ने क्लेम किया। The demolition in Nuh are just the last iteration of what has come to be called bulldozer justice. Is the latest iteration. अब आपको ये जो इटरेशन है इसको जरा सोचिएगा, देखिए तो जरा, the demolitions in the Nuh are just the latest iteration of what has come to be called bulldozer justice. Latest क्या है ये? एग्जाम्पल बोल सकते हो, स्टेटमेंट बोल सकते हो, तुम ऐसा का ऐसा कुछ बोल लो। और अगर इन दोनों में से कुछ भी तुम्हारे दिमाग में आ रहा है तो तुम ये अपने आप को श्योर रखना कि तुम्हारी रीडिंग प्रॉपर डायरेक्शन में चल रही है। For more than a year from Khargone in Madhya Pradesh to Khambhat in Gujarat to Jahangirpur in Delhi to Nagaon in Assam to many others, यहां सब जगह हुआ था। The demolition of homes as a form of frontier justice as a response to political violence, एकदम फ्रंटियर जस्टिस, एकदम तुरंत हम सामने आके जस्टिस कर रहे हैं, has become a standard feature of administration. ये एडमिनिस्ट्रेशन का एक फीचर बन गया है। अच्छा देखो, ये चीजें अगर आप पढ़ रहे हो और चीजें आपको आराम से समझ में आ रही हैं, अनडाउटेडली ये पिछले वाले इकोनॉमिक पैसेज से ज्यादा आसान है।
तुम्हें आराम समझ में आ रहा होगा, तो तुम रिलैक्स होके इसको मत समझो। अब तुम ये काम करना शुरू करो कि जब सेंटेंस के मीनिंग तुमको आराम से निकल रहे हैं तो तुम यहाँ पे अगर कुछ शब्द, क्योंकि राइटर अभी एक काम कर रहा है, राइटर का मैं स्टाइल देख रहा हूँ, वो बहुत ज्यादा टफ वर्ड्स नहीं लगा रहा है। पिछले वाले में एडिटोरियल में बहुत टफ वर्ड्स लगे हुए थे, लेकिन यहाँ पे वो आराम से इजी इजी वर्ड्स लगा रहा है। तो भी तुम जितने भी अननोन वर्ड्स होंगे, इतने बड़े आर्टिकल में 10-15 वर्ड्स तो होंगे ही होंगे, उन सबको पर्टिकुलर अच्छे तरीके से पिन पॉइंट करके, किसी ने पूछा था ना टिका के मतलब क्या होता है, वो पिन पॉइंट करके उसको गेस करो और देखो कि तुम्हारी अगर अंडरस्टैंडिंग ठीक काम कर रही है और डिक्शनरी से वर्ड का मीनिंग मिल रहा है, be happy, you are working it out. A fig leaf of legitimacy that falls away, अभी नहीं समझ में आएगा, देखना जरा। बहुत बार ऐसा होता है कि जो हेड, हेडिंग जो दिया रहता है ना वो नहीं समझ में आता। एक काम कर लेना कि पहले इसको यहाँ पढ़ लो और उसके बाद फिर वापस जाके पढ़ना, उसको ज्यादा समझ में आएगा। In carrying out the demolitions, the state and its officials speak with a forked tongue. Demolition जब वो कैरी आउट कर रहे हैं तो स्टेट, वो स्टेट के और उसके ऑफिशियल्स फॉक्ड टंग से बोल रहे हैं। अब जरा सोचना कि ये फॉग क्या होता है, कांटा, जिससे हम लोग चम्मच के साथ एक और होता है ना कांटा हम लोग बोलते हैं। The public and official justification is that, मतलब कटु बात बोल रहे हैं, is that the demolitions are carried out in order to remove illegal structures or encroachment. उन्होंने कहा कि इसको हटाने के लिए हम लोगों ने डेमोलिशन किया। Municipal laws that authorize the removal of unauthorized structures are invoked as a legal cover for such actions. और ऐसे एक्शन के लिए लीगल कवर कहाँ से लेते हैं वो लोग, कानून का कवर कहाँ से लेते हैं? म्युनिसिपल लॉज, म्युनिसिपैलिटी का हर हर राज्य हर शहर का जो होता है वहाँ से, वहाँ उसके, उसके जो अपने कानून बने हुए हैं कि जितने भी अनऑथराइज स्ट्रक्चर हैं उसको हटा दिया जाए, उसको, उस लॉ को, these laws are invoked. If you invoke a law, you put that law into, you quote that law or you put that law into practice. तो आप उस लॉ को कोट करते हो कि ये कानून में ऐसा लिखा हुआ है।
This is the justification that a state sticks to. State इसी जस्टिफिकेशन पे टिकती है। When it is challenged in court, जब कोर्ट में इसको चैलेंज किया जाता है तो स्टेट इसी म्युनिसिपल लॉ पे टिकती है। However, but even as it does so, politicians and at times even officials of the administration, politician, administration officials, go on record to say that, वो रिकॉर्ड होने के समय, ऑन रिकॉर्ड का मतलब होता है जब आप न्यूज़पेपर में कहीं भी उसको कोट किया जा सकता हो, that the purpose of demolitions is to teach a lesson to alleged rioters. ये उनको सबक सिखाने के लिए एक तरीका है। मेरे हिसाब से तुम्हें इसको ठीक से पढ़ना चाहिए। मेरे को नहीं लगता है कि बहुत ज्यादा इसमें टफनेस है, चीजें बहुत आसान हैं। देखो अंतिम पैराग्राफ में पढ़ रहा हूं। इन दिस कंटेक्स्ट, अच्छा देखिए जरा, मैंने शुरुआत में पढ़ा, मैं अंत में पढ़ रहा हूं। सेंटेंस का मीनिंग तुमने जब टॉपिक समझ लिया, एक अच्छा नॉर्मन लेविस की एक किताब थी, how to read fast and better, किताब है वो, you people don't need right now, आप अपने रीड करोगे जितना फास्ट हो जितना बेटर पढ़ना है वो खुद ब खुद आ जाएगा। लेकिन उन, उन्होंने लिखा था कि जितना ज्यादा अनकन्वेंशनल तरीके से आप पढ़ोगे, माइंड उतना ही वर्कआउट करता है, उतना ही कंसियस होके। क्योंकि आप, आप रियलाइज करना, आप, आपके दिमाग में एक बात आती है कि आपके, आपका माइंड बोलता है कि हम बहुत तेज पढ़ते हैं तो समझ में नहीं आता, जबकि ये नॉर्मल लेवल से नहीं, दुनिया का हकीकत में सब चीजें इसके विपरीत हैं। जो बच्चा, यंग पर्सन बहुत फास्ट गाड़ी चलाता है, उसका उस गाड़ी चलाने के समय कंसंट्रेशन रिलैक्स तरीके से चलाने वाले से बहुत ज्यादा होता है। तुम अगर स्पीड में पढ़ोगे ना तो तुम्हारा माइंड ज्यादा तेजी से काम करेगा। और उन्होंने इस बात को काटा है, मैं भी काट रहा हूं कि तुम अगर स्पीड में पढ़ोगे तो तुम्हें ज्यादा समझ में आएगा, धीमे पढ़ोगे कंसंट्रेशन टूटेगा, पीछे की चीजें भूलोगे। इसीलिए तुम पढ़ो और थीम निकालते, निकालने की कोशिश करो, ट्रांसलेशन करने की कोशिश मत करो। वर्ड्स का मीनिंग अगर गेस करना है तो तुम पढ़ने के बाद एक बार आप वापस आके गेस कर लेना ना।
जैसे देखो मैं ये पढ़ रहा हूं, अब अगर बीच में मैंने छोड़ा तो हो सकता है कि मुझे नहीं समझ में आया, लेकिन आप, आप जरा देखो तो, in this context it falls to the court to enforce the rule of law and the constitution. ये कोर्ट होता है जो rule of law and constitution पे को, आ, इन्फोर्स करता है, लागू करता है। Unfortunately for more than a year the courts have been silent, लेकिन इस मामले में अनफॉर्चुनेटली कोर्ट साइलेंट है। Even the Supreme Court of India has, when faced with this situation, purported to accept the state justification of going after unauthorized structures. उसने even Supreme Court of India ने भी कहा कि स्टेट गवर्नमेंट ने जब कहा कि वो अनऑथराइज्ड स्ट्रक्चर्स को डिमोलिश कर रहा है, तो, तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने भी मान लिया। In doing so, the court have, the courts have, to use the word of George Orwell, अगर जॉर्ज ऑरवेल का फ्रेज इस्तेमाल किया जाए उनके कोर्ट्स को, chosen to reject the evidence of their eyes and ears. उनके आंख और कान में जो सबूत मिला है उसको उन्होंने रिजेक्ट कर दिया है, अगर जॉर्ज ऑरवेल का स्टेटमेंट ले तो। The High Court of Punjab and Haryana's order marks the first time that the judiciary has taken active notice of this pattern of lawless bulldozer justice. पहली बार पंजाब और हरियाणा के हाई कोर्ट ने इसको लॉलेस जस्ट बुलडोजर जस्टिस को पे ध्यान दिया है, उसने कुछ प्रोनाउंस किया है। One hopes that it is the beginning of the judiciary enforcing basic constitutional principles and values against state impunity. ये ऐसा, आ, आ, ऐसी आशा की जाएगी कि वो पहला ही, पहला एग्जाम्पल होगा, उसके आगे बहुत सारे एग्जाम्पल्स आएंगे जब कोर्ट्स इस लॉलेस बुलडोजर जस्टिस को रोकेगी। मुझे लगता है कि ये चीज आपको बहुत ज्यादा परेशान नहीं करेगी, ये ये paragraph, and you just continue reading. Next one, India's Myanmar quandary, its paradoxical policy. India का जो बर्मा, म्यांमार का जो पॉलिसी है वो कैसा है? क्वांड्री, पैराडॉक्सिकल, पैराडॉक्स तो जानते होगे शायद, अजीबोगरीब पॉलिसी है, प्रॉपर नहीं है, और तुमको समझ में आएगा जब तुम इसको पढ़ोगे उन्होंने जो लिखा है। India's official rhetoric on commitment to democracy in Myanmar, India के ऑफिशियल्स ने जो स्टेटमेंट दिया कि वो कमिटेड है कि म्यांमार में डेमोक्रेसी हो, इज इन कंट्रास्ट, वो विपरीत है, with its policy framed through the lens of its security concerns in Northeast, uh, India and relation with China. वो उस कंट्रास्ट में है जब उसने जो पॉलिसी बनाया है through the lens of its security concern. अपने सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए North East India and relation with China जो उसने पॉलिसी बनाया है उससे ठीक अपोजिट है, जब उसने कमिटमेंट किया है कि म्यांमार में डेमोक्रेसी रहे। कैसे देखना। July 31st and August 1 will be recorded as the crucial dates when the history of Myanmar's outgoing tragedy, sorry, ongoing tragedy was written. इन, इन दोनों दिन में एक ट्रेजेडी का लिखा गया था। In the first case, the acting president of Myanmar, uh, Swe, announced the fourth extension of the emergency for another 6 months. उन्होंने कहा कि इमरजेंसी जो वहां पे लगा हुआ है वो अगले 6 महीने तक और चलेगा, which is in violation of 2008 constitution. Constitution का ये उल्लंघन है। In the second instance, the military regime decided to release several political prisoners. Military ने, मिलिट्री का जो शासन था उन्होंने बहुत सारे पॉलिटिकल प्रिजनर को रिलीज किया and even reduced the sentences imposed on the Aung San, uh, Aung San Suu Kyi and the deposed president Mine, um, अब, अब, um, Win M. इनका जो सजा था उसको उन्होंने रिड्यूस कर दिया। Mrs Suu Kyi was also moved out of prison to house arrest. उनको जेल से हटा के हाउस अरेस्ट में दे दिया गया। However, these developments do not signal the dawn of a democratic and peaceful Myanmar. लेकिन ये जो हुआ है इसका मतलब ये नहीं है कि म्यांमार में डेमोक्रेसी आ गई है। The extension of the emergency further delays the elections proposed by the military. Election और डिले हो गया, इमरजेंसी चूंकि 6 महीने और बढ़ा तो। Min Aung, the coup orchestrator, इसको कूप नहीं पढ़ते, कू पढ़ते हैं, सी ओ यू ही, काउ भी नहीं पढ़ते, कू ऑर्केस्ट्रा। और ऑर्केस्ट्रा एज अ वर्ब मतलब होता है कोई षड्यंत्र करना, ऑर्केस्ट्रा षड्यंत्रकारी, और ये होता है तख्ता पलट करने वाला।
तो जिसने तख्ता पलट का षड्यंत्रकारी था ये आदमी, justified the extension due to the failure to establish normalcy in large parts of the country. उन्होंने कहा कि हम लोगों ने छह महीने जो बढ़ाया है ये सही है क्योंकि large part of the country में अभी नॉर्मेल्सी नहीं है। However, in this pursuit of normalcy that has resulted in suffering, उस, उसके चलते लोग बहुत पीड़ित हुए हैं ये एक्सटेंशन के चलते। With ACLED or the Armed Conflict Location and Event Data Project, a disaggregated data collection analysis and crisis mapping project, reporting that, उसने ये रिपोर्ट किया that Myanmar civilians witnessed two and a half times more violence than those in Afghanistan. Afghanistan से ढाई गुना ज्यादा हिंसा म्यांमार में हो रहा है। यह भी बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं है। The military regime's relentless campaign induces an average of over 30 air strikes per month in 2023. हर महीने कम से कम 30 एयर स्ट्राइक, जहाज से बम बरसाना, गोलियाँ दागना। Surprisingly, the Tatmadaw uh, military of um, ex exerts real control in only 30 to 40% of the territory. इन्हीं को कंट्रोल करती है। As in admission from the Burmese military and a report of the special report के अनुसार। A factitious national election, अगर हम लोग नेशनल कराएँ, इलेक्शन कराएँ, would lead to the loss of further credibility if it is conducted only in third of the country. और जिसको कंट्रोल करती है अगर वहीं पे किया जाए तो इलेक्शन का मतलब क्या बनता है? मैंने अभी अभी टेकअप किया। देखो, एक मुझे समझ में आ रहा है कि आपको वर्ड्स के मीनिंग कैसे निकालने हैं, ये पे थोड़ा वर्कआउट की तुम भी करो, मैं भी करूँगा। जब एक एडिटोरियल टेकअप करना होगा करंट का एक दिन में छोटा सा, तो हम लोग वर्ड मीनिंग पे भी कंसंट्रेट करेंगे कि आपके रीडिंग के थ्रू वर्ड मीनिंग आप डेवलप कर सको। एक तुम्हारा म्यांमार वाला, वहाँ पे जो इंडिया ने डेमोक्रेसी के लिए कमिटमेंट किया, वो उसके चाइना के प्रति जो अप्रोच है, नॉर्थ ईस्ट के प्रति जो अप्रोच है, उसके कंट्रास्ट में है। कैसे समझने की आप कोशिश करो। एक दूसरा ये तुम्हारा कि ये स्टेट बेस्ड डेमोलिशन, और तीसरा इसको आप ध्यान से थोड़ा सा और बच गया है, लेकिन आप खुद एक बार जरूर पढ़ना। चौथा प्रोजेक्ट टाइगर पे था, म, जिससे आपका कंप्रीहेंशन अगली बार बनेगा, आप बनाओगे, उससे क्वेश्चंस हम लोगों का सॉल्व करना है आपको। Apart from that I hope कि क्वेश्चंस की वैरायटी आपको मिल रही होगी। फीलर्स, सेंटेंस फीलर हैं तो वो आपको अच्छा लग रहा होगा। Keep commenting, keep giving your opinions if you are enjoying your opinions, uh, how to make it further student friendly or beneficial to you. If you provide any suggestions, I'll incorporate if it is effective. See you then. Thank you.